नमस्ते दोस्तों आज हम आपको जर्मनी के टॉप फाइव टूरिस्ट प्लेस दिखाएंगे ये जगहें अपनी नैचरल ब्यूटी और युनीक चाम के लिए फेमस है अगर आप जर्मनी घुनने का प्लैन बना रहे हैं तो ये वीडियो आपके बहुत काम का होने वाला है त चाहे आप हिस्ट्री लवर हों नेचर लवर हों या फिर मॉडरन सिटीज के बीवाने सबसे पहले बात करते हैं जर्मनी की राजधानी और कल्चरल सेंटर बिरलीन की बिरलीन एक ऐसा शहर है जो हिस्ट्री और मॉडर्निटी का अद्भुत संगम है यहां आपको ब्रैंड पॉइंट चाली जैसे important places हैं जो आपको जर्मनी के अतीज की याद दिलाएंगे लेकिन बरलीन सिर्फ हिस्ट्री ही नहीं है यहां की night life भी बहुत मश्यूर है यहां आपको कई clubs, bars और restaurants मिलेंगे जहां आप देर रात तक party कर सकते हैं खाने पीने के शौकीन लोगों के ही है जो बावेरियन अल्प्स की प्रिष्ठ भूमी में स्थित है इस महल को 19th सेंट्री में किंग लोद्विग डपीय ने बनवाया था और यह उनकी कलपना और कला प्रेम का प्रतीक है महल के अंदरूनी भाग को देखना एक अधभुत अनुभव होता है जहां आपको सु हम का आनंद ले सकते हैं बोट की सवारी कर सकते हैं या फिर पैदल ही आसपास के जंगलों में खूमने जा सकते हैं हमबुर्ग को जर्मनी का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है क्योंकि ये देश का सबसे बड़ा पोर्ट है यहां आकर आपको एहसास होगा कि ये शहर उराने और नए का एक अनोखा मिश्रें है यहां के एतिहासिक बैर हाउसे को अब मॉडरन अपार्टमेंट्स, शॉप् बदल दिला गया है है हैंबुर्ग अपनी नाइट लाइफ के लिए भी जाना जाता है खास कर सेंट पॉली इलाके में जहां आपको कई कलब्स बार्स और लाइब म्यूजिक वेनिस मिलेंगे यहां का फिश मार्केट भी बहुत प्रसिद्ध है जहां आप ताजी मचली और सीफूड का आनंद ले सकते हैं चैप्टर चार अगर आप जर्मनी की असली खूबसूरती देखना चाहते हैं तो आपको रोमैंटिक रोड पर जरूर जाना चाहिए यह सड़क मार्ग आपको जर्मनी के सबसे सुंदर विलिजिस, टाउन्स और महलों से होकर ले जाती है रोमैंटिक रोड लगभग 400 किलोमीटर लंबी है और यह आपको मेडिवल सिटीज, वर्ट्सबर्ग और आउग्सबर्ग जैसे हिस्टॉरिकल प्लेसिस से रूबरू कराती है रास्ते में आपको कई खुबसूरत चर्चेज, महल और नाच्रल लैंड्सकेप्स देखने को मिलेंगे रोमैंटिक रोड पर ड्राइव करना एक अविस्मरणिय अनुभव होता है खास कर स्प्रिंग या ओटम के मौसम में जब आसफास के पेड रंग बिरंगे फूलों से लदे होते हैं आप अपनी गाड़ी रोग कर स्थानिय दुकानों से हैंडी क्राफ्ट्स खरीच सकते हैं ट्रेडिशनल जर्मन फूड का स्वाद ले सकते हैं या फिर किसी आराम दायक होटेल में रात विता सकते हैं चाप्टर पांच अंत में हम चलते हैं जर्मनी के साउथ वेस्ट में स्थित ब्लाक फॉरिस्ट की ओर यह एक शेत्र अपने घने जंगलों, सुंदर लेक्स और मनमोहग विलिजिस के लिए जाना जाता है ब्लाक फॉरिस्ट हाइकिंग, साइकलिंग और बोटिंग जैसी आउटडॉर अक्टिविटीज के लिए एक आदर्श स्थान है यहां आपको कई हाइकिंग ट्रेल्स मिलेंगे जो आपको घने जंगलों, वाटरफॉल्स और पहाडी चोटियों तक ले जाएंगे ब्लाक फॉरिस्ट अपनी क्लॉक्स और ककु क्लॉक्स के लिए भी प्रसिद्ध है यहां आपको कई दुकाने मिलेंगी जहां से आप ये खुबसूरत क्लॉक्स खरीद सकते हैं ब्लाक फॉरिस्ट केक भी बहुत मशूर है जो चॉकलेट स्पंज केक, चेरीज और विप्ट क्रीम से बना होता है उत्रों तो दोस्तों ये थे जर्मनी के 5 सबसे खुबसूरत टुरिस्ट स्पॉर्ट्स उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको जर्मनी घूमने के लिए कुछ प्रेणा मिली होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक, शेर और सबस्क्राइब करना न भूले धन्यवाद